Hey guys, welcome to the session. Parcham PCS के इस यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है और ये हमारी कड़ी है, इसको आगे बढ़ाते हुए आज के editorial पे हम बात करते हैं जो प्राकृतिक खेती से रिलेटेड है। अच्छा editorial है, आपको बहुत सारा कंटेंट इसमें मिलेगा आंसर राइटिंग के लिए। प्राकृतिक खेती ये फ्यूचर का साधन कह सकते हैं, फ्यूचर का जो किसानों का फ्यूचर है वो प्राकृतिक खेती है। अनुमान लगाया जा रहा है कि बढ़ती आबादी का पेट भरने के लिए 2050 तक खाद्य उत्पादन में 60% की वृद्धि लाने की ज़रूरत है। कितनी? जो हमारी जनसंख्या बढ़ रही है उसके लिए 2050 तक 60% तक अपनी खाद्य उत्पादन में वृद्धि करनी होगी हमें। खाद्य की ये बढ़ती हुई जो मांग है दुनिया भर में किसानों को फसल उत्पादन बढ़ाने के लिए प्रोत्साहित कर रही है कि उनको फसल बढ़ानी चाहिए, फसल का उत्पाद बढ़ाना चाहिए, जो फिर पर्यावरण पर दबाव बढ़ा रही है। एक तो ये प्रोत्साहन मिल रहा है किसानों को कि ज़्यादा से ज़्यादा फसल पैदा करो, पैदावार बढ़ाओ, और इससे अगर पैदावार बढ़ाते हैं तो पर्यावरण पर दबाव बढ़ रहा है, उस पर असर पड़ रहा है, और स्वयं की मरम्मत कर सकने या प्रतिस्थापित कर सकने की इसकी क्षमता के पार चली गई है। इससे फिर पर्यावरण की गंभीर क्षति की स्थिति बन स्थिति बन रही है। जब हम कृषि में उत्पादन बढ़ाते हैं तो उनके लिए हमें खाद वगैरह, रासायनिक खाद, रासायनिक दवाएं वगैरह हमें इस्तेमाल करनी पड़ती है और उनसे पर्यावरण पर प्रतिकूल असर पड़ता है। इसका नेचुरल फार्मिंग इसका सॉल्यूशन देखा जा रहा है, या प्राकृतिक खेती जो पारंपरिक और आधुनिक कृषि अभ्यासों दोनों में सुधार के लिए एक नया दृष्टिकोण है। इससे पर्यावरण, सार्वजनिक स्वास्थ्य और समुदाय की रक्षा पर ये लक्षित है। इसमें भविष्य की पीढ़ियों की आवश्यकताओं से समझौता किए बिना खाद्य उत्पादन को सक्षम करने की काबिलियत है, क्षमता है। जो भावी पीढ़ियां हैं, भविष्य की पीढ़ियां, उनकी जो आवश्यकताएं हैं, ज़रूरतें हैं, उनसे समझौता भी नहीं करना पड़ेगा, पर्यावरण को नुकसान भी नहीं होगा और ज़रूरतें भी पूरी हो जाएंगी। इसका महत्व क्यों है नेचुरल फार्मिंग का? एक तो इससे स्वास्थ्य सही रहता है, क्योंकि नेचुरल फार्मिंग में किसी भी सिंथेटिक रसायन का उपयोग नहीं होता है। स्वास्थ्य संबंधी जोखिम और खतरे समाप्त हो जाते हैं। इस प्रकार उत्पादित खाद में उच्च पोषण घनत्व होता है और इसलिए बेहतर स्वास्थ्य लाभ प्रदान करता है। सबसे मेन चीज़ यह है, रसायनों का उपयोग नहीं होता इसमें। जो देसी खाद जिसको बोलते हैं उसका इस्तेमाल किया जाता है, तो स्वास्थ्य से रिलेटेड जो खतरे हैं वो ख़त्म हो जाते हैं, बीमारियां कम होंगी और जो खाद्य उत्पादन होगा उसमें पोषण स्तर ज़्यादा होगा।
पोषण घनत्व ज़्यादा होगा, स्वास्थ्य को उससे लाभ मिलेगा। किसानों की आय में वृद्धि होगी। जो पैसा उनको फसल उत्पादन करने में, रासायनिक पदार्थ खरीदने में, रसायन का उपयोग करने में खर्च करना पड़ रहा है, रासायनिक खाद उनको डालना पड़ रहा है, उसकी लागत में कमी आ जाएगी, वो ख़त्म हो जाएगा सब। जोखिम कम हो जाएंगे, समान पैदावार होगी, अंतर फसल से प्राप्त आय के रूप में किसानों की शुद्ध आय में वृद्धि करके खेती को व्यवहार्य और आकांक्षी बनाया जा सकता है। जो पैसे दवाओं पर, कीटनाशकों पर खर्च हो रहे हैं वो नहीं खर्च होंगे। देसी खाद का इस्तेमाल किया जा सकता है और उसको अपनी जो नेचुरल फार्मिंग है उसको बढ़ाया जा सकता है। मृदा स्वास्थ्य का पुनरुद्धार हो जाएगा। जब हम केमिकल यूज करते हैं, रसायन यूज करते हैं या रासायनिक खाद वगैरह उसमें इस्तेमाल करते हैं ज़मीन में, तो उसकी जो मृदा का स्वास्थ्य है, उसके जो ज़रूरी इंग्रेडिएंट्स है मृदा के, वो ख़त्म हो जाते हैं। तो उनका नेचुरल फार्मिंग से सबसे तत्कालिक प्रभाव पड़ेगा मृदा का जीव विज्ञान, यानी सूक्ष्म जीवों और केंचुओं जैसे अन्य जीवित जीवों पर इसका जो असर पड़ता है वो सबसे पहले मिलेगा। केंचुआ जो उसको उपजाऊ बनाता है ज़मीन को, वो रासायनिक पदार्थों से मर जाता है, फिर वो जिंदा रहेगा और उसको मृदा का जो है उपजाऊपन बढ़ जाएगा। यह मृदा के स्वास्थ्य में सुधार करता है और परिणाम स्वरूप उत्पादकता बढ़ाता है। उत्पादन में न्यूनतम लागत लगेगी। जब नेचुरल फार्मिंग होगी, किसानों को खेत स्तर पर प्राकृतिक और घरेलू संसाधन उपलब्ध होंगे, तो जो जैविक इनपुट तैयार करने के लिए प्रोत्साहित करके उत्पादन लागत में कटौती की जा सकती है। जैसे जानवरों का खाद, गोबर है, उसका खाद बनाया जा सकता है, उसका इस्तेमाल किया जा सकता है। मिट्टी की जो है, मिट्टी भी स्ट्रॉन्ग होगी, मिट्टी के जो पोषक तत्व हैं वो बढ़ जाएंगे और उत्पादकता उससे बढ़ जाएगी। जीरो बजट नेचुरल फार्मिंग, ये नया कॉन्सेप्ट है, एक अनूठा मॉडल है जब कृषि पारिस्थितिकी पर निर्भर करता है। सतत और संवहनीय कृषि अभ्यासों पर आधारित रसायन मुक्त खेती का भी ये आह्वान करता है। 1990 के दशक में, दशक के मध्य में सुभाष पालेकर ने इसे हरित क्रांति में व्यवहृत रासायनिक उर्वरकों और कीटनाशकों तथा सघन सिंचाई विधियों के विकल्प के रूप में विकसित किया था। नेचुरल फार्मिंग को जो हरित क्रांति में रासायनिक उर्वरक और कीटनाशक डाले जाते हैं उसके विकल्प के रूप में विकसित किया था सुभाष पालेकर ने, इसको ध्यान रखना। इस मॉडल का लक्ष्य उत्पादन लागत को कम करना और हरित क्रांति से पहले की कृषि पद्धतियों पर वापस लौटना है। हरित क्रांति से ये इसमें कोई शक नहीं है कि उत्पादन बढ़ा है, लेकिन उससे मिट्टी की स्वास्थ्य पर भी फर्क पड़ा है और पर्यावरण पर भी फर्क पड़ा है। तो वहीं सुभाष पालेकर ने 1990 में ये कॉन्सेप्ट लेके आए और हरित क्रांति से पहले वाली कृषि पद्धति पर वापस लौटने की बात करी, जहां उर्वरक, कीटनाशक और सिंचाई जैसे महंगे इनपुट की आवश्यकता नहीं होती है।
भारत में कृषि से संबंधित चुनौतियाँ क्या हैं? एक चुनौती तो है प्रति बूंद अधिक फसल, यानी कि जो सकल फसल क्षेत्र है उसका केवल बावन परसेंट ही राष्ट्रीय स्तर पर सिंचित है, या कह सकते हैं कि सिंचाई युक्त क्षेत्र जो है वो बावन परसेंट ही है। भारत ने स्वतंत्रता के बाद से महत्वपूर्ण प्रगति की है, फिर भी कई खेत अभी भी सिंचाई के लिए मानसून पर ही निर्भर रहते हैं, जिससे अधिक फसल उत्पादन की उनकी क्षमता सीमित बनी हुई है। मानसून आएगा तो ही उनको सिंचाई मिलती है। प्राकृतिक आदानों की तत्काल उपलब्धता का अभाव है। किसान प्रायः रासायनिक मुक्त कृषि की ओर आगे बढ़ने के लिए आसानी से उपलब्ध प्राकृतिक आदानों की कमी को बाधा के रूप में देखते हैं। प्रत्येक किसान के पास स्वयं का प्राकृतिक इनपुट विकसित करने के लिए समय, धैर्य और श्रम उपलब्ध नहीं होता है। फसल विविधीकरण का भी अभाव है। भारत में कृषि के तेजी से वाणिज्यीकरण के बावजूद अधिकांश किसान अधिकांश किसान मानते हैं कि अनाज ही हमेशा उसकी मुख्य फसल होगी, जो न्यूनतम समर्थन न्यूनतम समर्थन मूल्य के अनाज के पक्ष में अधिक झुके होने के कारण होता है। भाई अनाज पे सरकार एमएसपी देती है, मिनिमम सपोर्ट प्राइस, उसकी वजह से हर कोई किसान अनाज उत्पादित करता है कि कम से कम उसको सरकार से अच्छा पैसा मिल जाता है और वे फसल विविधीकरण की उपेक्षा करते हैं, यानी कि एक ही तरह की फसल वो बार बार उगाते रहते हैं। जैसे अगर कोई धान या गेहूँ लगा रहा तो उसी को उगाता रहेगा क्योंकि सरकार उस पर एमएसपी देती है। पैदावार में गिरावट, भारत के पहले जैविक राज्य सिक्किम में, ये क्वेश्चन याद रखना, भारत का पहला जैविक राज्य कौन सा है? सिक्किम। जैविक खेती अपनाने के बाद उपज में कुछ गिरावट देखी गई है। अपने जेड बी एन एफ यानी zero budget natural farming return में गिरावट देखने के बाद कई किसान पुनः पारंपरिक खेती की ओर मुड़ गए। इसमें ऐसा होता है, जब हम अपनी ज़मीनों में रासायनिक पदार्थ डालते हैं और उसके बाद जब हम जैविक खेती करते हैं तो कुछ सालों तक कृषि जो उत्पादन है वो गिर जाता है, यानी कि जो ज़मीन है वो अपनी क्षमता को वापस लाने में टाइम लगाती है और उससे उनके जो उत्पाद उत्पादन क्षम उत्पादन है वो गिर जाएगा, तो किसान फिर से उसको वापस रासायनिक खेती पे वापस चला जाता है, जबकि उसको थोड़ा धैर्य रखना चाहिए। ज़मीन अपनी उत्पादन क्षमता वापस लेके आती है और उसको बाद में बढ़ा देती है। अब जो कृषि से संबंधित हाल ही की प्रमुख सरकारी पहलें हैं उनमें है राष्ट्रीय सतत कृषि मिशन, परंपरागत कृषि विकास योजना, कृषि वानिकी पर उप मिशन और राष्ट्रीय कृषि विकास योजना, पूर्वोत्तर क्षेत्र के लिए जैविक मूल्य श्रृंखला किसान मिशन, ये सब योजनाएँ चल रही हैं। आगे हम कृषि को सुधारने के लिए क्या क्या कर सकते हैं? इसमें हम नेचुरल फार्मिंग में महिलाओं की भागीदारी को सुनिश्चित किया जा सकता है। विभिन्न अध्ययनों में प्राथमिक उत्पादन के रूप में कृषि संसाधनों पर महिलाओं के नियंत्रण और उनके परिवार की सामाजिक आर्थिक स्थिति के बीच सीधा संबंध देखा गया है। जो कृषि पर नियंत्रण है वो मोस्टली महिलाओं का रहता है कई जगह पर, और सीधा संबंध है कृषि से महिलाओं का। चूँकि महिलाएँ अधिकांशतः अपने परिवारों के लिए खाना बनाती हैं, इसलिए वे अपने बच्चों के पोषण के लिए प्राकृतिक उत्पादों के महत्व को समझती हैं।
कहते हैं कि घर की चीज़ है तो ज़्यादा फ़ायदा देती है, तो जो घर की औरतें हैं जो खाना बनाने का बंदोबस्त करती हैं, वो जैसे घर में छोटी छोटी चीज़ें लगा ली, घर की ज़रूरतों की सब्जियाँ वगैरह लगा ली, तो वो इस चीज़ पर ज़्यादा फोकस करती हैं, प्राकृतिक रूप से जो उत्पादित होती हैं घरों में। इस परिदृश्य में महिलाओं द्वारा पुरुषों की तुलना में नेचुरल फार्मिंग को जल्द अपनाने की संभावना ज़्यादा रहती है। नेचुरल फार्मिंग में महिलाओं की भागीदारी से निर्णय लेने में उनकी भागीदारी बढ़ेगी। यह परिवार के स्वास्थ्य और पोषण की स्थिति पर भी सकारात्मक प्रभाव डालेगा। तो नेचुरल फार्मिंग में अगर महिलाओं को डायरेक्ट इन्वॉल्व किया जाएगा तो इससे फ़ायदा मिलेगा। पारंपरिक और अग्रणी तकनीकों का एकीकरण, वर्षा जल संचयन यानी कि उसको इकट्ठा करना, स्टोर करना बारिश के पानी को, पादप पोषण के लिए जैविक अपशिष्ट का पुनर्चक्रण करना, कीट प्रबंधन करना, ये सब पारंपरिक तकनीकों के उदाहरण हैं। इनका उपयोग उच्च उत्पादकता प्राप्त करने के लिए टिश्यू कल्चर, जेनेटिक इंजीनियरिंग जैसी अग्रणी तकनीक तकनीकों की पूरकता के लिए किया जा सकता है। ज्ञान गहन कृषि, भारत कृषि पद्धतियों पर विविधता के लिए जाना जाता है, जो उपयुक्त समाधान खोजने के लिए राष्ट्रीय कृषि संवाद में विविध दृष्टिकोणों को शामिल करना महत्वपूर्ण बनाता है। एक प्राकृतिक दृष्टिकोण के साथ संतुलित हाईटेक खेती की दिशा में कुशल और सटीक कदम आगे बढ़ाने से किसानों की आय में वृद्धि होगी और स्केल संबंधी कई अन्य मुद्दों को संबोधित किया जा सकेगा। खेती के लिए प्राकृतिक इन, इनपुट का उद्यमीकरण, जो रसायन मुक्त कृषि है उसके लिए इनपुट का उत्पादन करने वाले लघु उद्यमों को सरकार द्वारा सहायता दी जानी चाहिए। जो रसायन मुक्त कृषि करना चाहते हैं उनको सहायता देनी चाहिए सरकार को, ताकि प्राकृतिक इनपुट की अनुपलब्धता की चुनौती को दूर किया जा सके। नेचुरल फार्मिंग को बढ़ावा देने के लिए ग्रामीण स्तर पर इनपुट तैयार करने और बिक्री की दुकानों की स्थापना के साथ जोड़ा जाना चाहिए। प्राकृतिक पारिस्थितिकी तंत्र के अनुकरण की ओर भी जाना होगा। कृषि उत्पादकता और प्रकृति के संरक्षण के बीच पारस्परिक रूप से सुदृढ़ संबंधों का विकास आवश्यक है। खेती प्रणालियों को एक प्राकृतिक पारिस्थितिकी तंत्र बनाने के लिए उसमें संशोधन किए जा सकते हैं। पारिस्थितिकी और आर्थिक रूप से उपयोगी पेड़, झाड़ियाँ और बारहमासी घासों को खेतों में एक प्रकार एकीकृत किया जा सकता है, जो प्राकृतिक वनस्पति संरचना का अनुकरण करते हैं। पेड़ उगाए जाएं, झाड़ियाँ लगाई जाएं, बारहमासी घास वगैरह उसमें उगाई जाएं। इससे संबंधित क्वेश्चन आपको एक प्रैक्टिस के लिए दिया जा रहा है, इसको प्रैक्टिस कर लेना। भारत में कृषि संवहनीयता का मार्ग नेचुरल फार्मिंग से शुरू होता है, चर्चा कीजिए, इसको आंसर राइट कर लेना। अब इस पे बेस्ड प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है जो 2021 में प्री में पूछा गया है। पर्माकल्चर कृषि पारंपरिक रासायनिक कृषि से कैसे अलग है? पर्माकल्चर कृषि पारंपरिक रासायनिक कृषि से कैसे अलग है? पर्माकल्चर कृषि जो है मोनोकल्चर मोनोकल्चर प्रथाओं को हतोत्साहित करती है, लेकिन पारंपरिक रासायनिक खेती में मोनोकल्चर प्रथाएं प्रमुख हैं। पारंपरिक रासायनिक कृषि में से मिट्टी की लवणता में वृद्धि हो सकती है, लेकिन पार्माकल्चर कृषि से में ऐसी घटना नहीं देखी जाती है। पहला दूसरा सही है। पार्माकल्चर कृषि में मल्चिंग का अभ्यास बहुत महत्वपूर्ण है, लेकिन पारंपरिक रासायनिक कृषि में ऐसा जरूरी नहीं है। तो पहला दूसरा और चौथा सही है, इसका बी आंसर हो जाएगा। First second and fourth B answer होगा पार्माकल्चर के बारे में। नेक्स्ट सवाल 2012 में पूछा गया था, निम्नलिखित में से कौन सी मिश्रित खेती की प्रमुख विशेषता है? तो मिश्रित खेती की प्रमुख विशेषता वाला क्वेश्चन बहुत पूछा जाता है। पशुओं का पालना और फसलों की एक साथ खेती करना, दोनों ये यह मिश्रित कृषि, मिश्रित मिश्रित कृषि का या मिश्रित खेती का दोनों विशेषताएं हैं। ये मेंस में क्वेश्चन पूछे गए थे इससे रिलेटेड 2021 और 2019 में। फसल विविधीकरण की वर्तमान चुनौतियां क्या हैं? उभरती प्रौद्योगिकियां फसल विविधीकरण के लिए किस तरह अवसर प्रदान करती हैं? दूसरा है, सर एम विश्वेश्वरैया और डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन ने के क्रम से जल विज्ञान और कृषि विज्ञान के क्षेत्र में योगदान से भारत को लाभ कैसे हुआ है? दोनों क्वेश्चन लास्ट ईयर पूछे गए हैं, इनकी प्रैक्टिस भी कर लेना। और ये ऊपर वाले दोनों क्वेश्चन प्री में पूछे गए हैं, इनकी भी प्रैक्टिस कर लेना। और ये मेंस के लिए आपको अब की प्रैक्टिस के लिए नए क्वेश्चन है, ठीक है। तो वीडियो पॉज करके आप क्वेश्चन लिख लेना अपने और इनको आंसर राइट कर लेना। चलिए इस वीडियो में इतने रखेंगे और फिर मिलेंगे आपको नए आर्टिकल्स में। तब तक के लिए बाय, थैंक्स फॉर वॉचिंग।